Hello and welcome learners. In this video we are going to discuss ICT skills class 10th healthcare class 12th के लिए भी हेल्पफुल होते हैं ये। तो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ये जो स्किल्स हैं ये एग्ज़ाम में आते हैं और कंप्यूटर्स के रिगार्डिंग हैं ये सारी की सारी चीज़ें जो इसमें होंगी। देखिए सबसे पहले शुरुआत में इन्होंने दिया है ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। उससे भी पहले इन्होंने बताया है कि कंप्यूटर जो है एक यूज़फुल मशीन होती है, इसे प्रॉपरली स्टार्ट करना बहुत ज़रूरी होता है और जब काम ख़त्म हो जाए तो प्रॉपरली ही शट डाउन करना चाहिए। अगर ऐसा नहीं करते हैं, प्रॉपरली स्विच ऑफ नहीं करते हैं, शट डाउन नहीं करते हैं, तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है या जो फाइल है वो करप्ट हो सकती हैं, ठीक है जी, और उसमें ख़राबी आ सकती है आपके कंप्यूटर में। ऑपरेटिंग सिस्टम कई बार एक नंबर में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो डेफिनेशन आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए ये दी हुई है, an operating system is a software that serve as an interface between the user and computer. Computer और उसके यूज़र के बीच में जो इंटरफेस सर्व करता है, ऐसे सॉफ्टवेयर को हम computer system sorry operating system बोलते हैं। इसके कुछ फंक्शंस नीचे दिए हुए हैं, तीन चार फंक्शंस आपको ज़रूर आने चाहिए। It manage all the devices, सभी डिवाइसेस को मैनेज करता है। स्टेटस डिवाइस का कैसा है कि वो बिजी है या नहीं है वो रखता है। It also check whether the device properly function कर रहा है नहीं, ये भी इसी का काम है, इसी का फंक्शन है। नीचे देखिए फाइल कॉपी करनी है, मूव करनी है, क्रिएट करनी है, डिलीट करनी है, इससे ही हो सकता है ये भी। और डिस्क में कितना स्पेस है, कितनी कौन सी फाइल ने कितना स्पेस ऑक्यूपाई किया हुआ है, ये सब भी ट्रैक कर सकते हैं हम ऑपरेटिंग सिस्टम के थ्रू ही। तो और बहुत सारे फंक्शंस हैं, आप पढ़ सकते हैं, दो तीन ही पूछे जाएंगे बेसिकली। उसके बाद नीचे ऑपरेटिंग सिस्टम्स के नाम दिए हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट, और उनके टाइप्स भी दिए हुए हैं। तो देखिए पहले तो यहाँ पर डी ओ एस ऑपरेटिंग सिस्टम है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, फिर विंडोज़ हो गया, लिनक्स हो गया, और फिर नीचे है मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें एंड्रॉयड सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। सिम्बियन, विंडोज़ फ़ोन, आईओएस आपने एप्पल यूज़र्स इसको यूज़ करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम को। नीचे उनके डिफरेंट टाइप दिए हुए हैं। सबसे पहले आता है इंटरेक्टिव जी यू आई। जी यू आई का देखिए ये फुल फॉर्म है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। तो बहुत यूज़र फ्रेंडली ऑपरेटिंग सिस्टम है, दैट मीन यूज़ करने में बहुत आसान है। इसमें क्या होता है, जो आप कमांड दे हैं वो क्लिक करके दे सकते हैं, डबल क्लिक से दे सकते हैं, राइट क्लिक माउस के थ्रू दे सकते हैं। विंडो जो है इसका एग्जाम्पल है।
उसके बाद है सिंगल यूज़र सिंगल टास्क, मतलब यूज़र एक होगा और एक टाइम में एक ही टास्क हो सकती है, ठीक है। One user and one task at a time, one thing at a time. तो ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम को कहते हैं single user single task operating system. दूसरा होता है सिंगल यूज़र लेकिन मल्टी टास्क, एक से ज़्यादा टास्क एक ही समय पर की जा सकती हैं, उसमें यूज़र एक ही रहेगा। इसका भी एग्जांपल विंडो या एप्पल मैक ओएस होता है। नेक्स्ट आता है मल्टी यूज़र, जिसमें टास्क भी कई सारी होती हैं और यूज़र भी एक से ज़्यादा हो सकते हैं, अलग-अलग टाइम पर या एक साथ भी, साइमल्टेनियसली भी यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद दो और तरीके के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में इन्होंने बताया है। यह है real time. Real time operating system जो है वो बेसिकली क्या, किस लिए यूज़ किया जाता है? मशीनरी को कंट्रोल करने के लिए, रोबोट्स को कंट्रोल करने के लिए, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स या कॉम्प्लेक्स एनिमेशन है या कंप्यूटर कंट्रोल्ड ऑटोमेटेड मशीन्स जो होती हैं उनमें रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम डाला जाता है और यूज़ किया जाता है। और लास्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है distributed. Distributed operating system runs on a set of computer that are interconnected. एक नेटवर्क से जो इंटरकनेक्टेड कंप्यूटर्स होते हैं उनमें डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम रन किया जाता है। इसके एग्जाम्पल नीचे यहाँ पर विंडोज़ वगैरह दिए हुए हैं। फिर कुछ बेसिक से टर्म हैं, उनकी डेफिनेशन एक एक लाइन में दी हुई है और बताया है कि क्या है उनका मतलब। जैसे मेन्यू हो गया, आइकन हो गए, टास्क बार हो गए, ये सब यहाँ पर ये दिया हुआ है। नेक्स्ट टॉपिक, तो ये एक एक नंबर में ये भी आते हैं, जैसे डेस्कटॉप पूछा हुआ है, फिलिप्स में भी पूछ लेते हैं कई बार कि जो फर्स्ट स्क्रीन अपीयर होती है मॉनिटर पे उसे क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं desktop. The first screen that appear on the monitor is called desktop. उसके बाद आता है वॉलपेपर। वॉलपेपर क्या है? डेस्कटॉप बैकग्राउंड की जो पिक्चर होती है उसी को वॉलपेपर बोला जाता है। आइकन्स क्या होते हैं जी? Small pictures on the desktop पे जो छोटे-छोटी पिक्चर्स होती हैं उनको आइकन बोला जाता है। और नीचे ये बताया हुआ है पिक्चर देकर कि आइकन्स कौन से होते हैं और रिसाइकल बिन क्या है, वॉलपेपर क्या है, डेस्कटॉप क्या है। ये देखिए आप इस पूरे पिक्चर में यहाँ देख सकते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ नीचे दिया हुआ है, ये है टास्क बार। बॉटम में जो होता है ये, ये होता है टास्क बार। इसके लेफ्ट हैंड साइड में आप देखेंगे यहाँ पर स्टार्ट बटन होता है। ये रिसाइकल बिन है, अब इसे पढ़ेंगे जब फाइल डिलीट हो जाती है तो यहाँ से आप उनको रिस्टोर कर सकते हैं। यहाँ पर कंप्यूटर आइकॉन है। उसके बाद ये जितने भी हैं ये सब आइकन्स कहलाते हैं। और ये पीछे आपको जो बैकग्राउंड दिख रहा है ये है वॉलपेपर।
तो नेक्स्ट और दिया हुआ है यहाँ पर तीन बटन जो आपको देखने को मिलते हैं जब आप किसी भी प्रोग्राम को ओपन करते हैं तो पहला उसमें मिनिमाइज होता है, फिर मैक्सिमाइज और लास्ट में जो क्रॉस होता है उसको क्लोज बोलते हैं। तो ये कंप्यूटर को जब आप ओपन करेंगे वहाँ से ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी कंप्यूटर के आइकॉन पर। ऊपर जो ये होती हैं local C, local disk D या न्यू वॉल्यूम वगैरह, तो ये सब हार्ड डिस्क होती हैं और ज़्यादातर लोकल डिस्क सी जो होती है इसमें आप ऑपरेटिंग सिस्टम डालते हैं, विंडोज़ जो होता है वो सब यहाँ पे होती हैं। नीचे रिमूवल डिस्क होते हैं आपके, चाहे सीडी हो, डीवीडी हो, पेन ड्राइव हो, ये सब नीचे आते हैं जी रिमूवल डिस्क ड्राइव्स में। ठीक है, टास्क बार के बारे में दिया हुआ, टास्क बार के बारे में पूछ भी लेते हैं, डिफाइन करवा देते हैं तो वो पता होनी चाहिए एक लाइन। टास्क बार क्या है? It is a long horizontal bar present at the bottom of the screen, इतना ही काफ़ी है। इसके लेफ्ट साइड में स्टार्ट बटन होता है, ठीक है जी, लेफ्ट साइड में स्टार्ट बटन होता है और राइट में बिल्कुल आप जाएंगे तो डेट टाइम होगा। नीचे इन्होंने दिया हुआ भी है यहाँ पर, ये देखिए दिखाया हुआ है। ये है टास्क बार, बिल्कुल नीचे जो देखने को मिलता है, ये रहा लेफ्ट में स्टार्ट और राइट में डेट टाइम। बीच में जो जो प्रोग्राम आप खोलते हैं उन्हें कहते हैं एक्टिव एप्लीकेशंस, जिन्हें आप मिनिमाइज कर देते हैं। और ये है नोटिफिकेशन एरिया कोई। Start button, it is located on the left of task bar के लेफ्ट में होता है, ये रहा, ठीक है। और इसका काम क्या होता है, ये मेन्यू खुलती है यहाँ से और जो भी आपके एप्लीकेशंस होती हैं वो सब वहाँ पर होती हैं। उसके बाद कुछ और टर्म्स दिए हैं, जैसे शट डाउन का क्या मतलब है, जब आपको कंप्यूटर टर्न ऑफ करना होता है, बंद करना होता है, तो आप शट डाउन का यूज़ करते हैं। ऑल प्रोग्राम्स, जो भी प्रोग्राम आपने इंस्टॉल्ड करे हैं एप्लीकेशंस, वो सब ऑल प्रोग्राम्स में जाके ओपन कर सकते हैं वहाँ से आप। सर्च बॉक्स में सर्च करते हैं कोई भी फाइल या फोल्डर आपको जो भी सर्च करना है, ढूंढना है। कंट्रोल पैनल जो होता है वो आपको सेटिंग्स चेंज करने के लिए वेरियस डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग्स जो चेंज करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है रिसाइकल बिन, तो ये मैं बता ही चुका हूँ, फाइल फोल्डर जो डिलीट हो जाते हैं और उन्हें अगर वो मिस्टेकनली हो गए हैं, बाय मिस्टेक हो गए हैं, तो उनको आप वहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं। और जिन्हें आप चाहते हैं परमानेंटली डिलीट करना तो उसको आप रिसाइकल बिन में जाके डिलीट कर देंगे तो वो फाइल या फोल्डर परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। अगला टॉपिक जो है वो फाइल के बारे में है। फाइल और फोल्डर को कैसे क्रिएट किया जाता है, कैसे डिलीट किया जाता है, उन सारी चीज़ों को। तो देखिए फाइल बताया है इन्होंने, सबसे पहले फाइल क्या होती है। Everything you store on your computer is stored in the form of a file. तो इस पूरे टॉपिक में हम देखेंगे कि फाइल फोल्डर को कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे बनाते हैं, कैसे डिलीट कर सकते हैं, कैसे रीनेम कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ दिया ही हुआ है इन्होंने।
क्रिएटिंग अ फोल्डर, तो देखिए क्रिएट करना हो, चाहे डिलीट करना हो, चाहे रिनेम करना हो, चाहे मूव करना हो, सभी के लिए ऑप्शन एक जैसे ही होंगे, ठीक है। तो एक प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ, और जनरली ये पता भी होता है, हम आमतौर पर कंप्यूटर्स पे काम करते हैं तो ये सब काम करना ही होता है, फाइल बनानी, फोल्डर बनाने, रिनेम करना। डबल क्लिक करना है सबसे पहले कंप्यूटर आइकन पर। ये हम देख रहे हैं फोल्डर कैसे बनाया जाता है, ठीक है जी। तो कंप्यूटर आइकन पे आप करेंगे, उसके बाद सेलेक्ट द ड्राइव, कौन सी ड्राइव में आपको करना है, सी में, डी में, तो यहाँ इन्होंने कहा है कि चलिए डी में करना है, तो फिर उस पर क्लिक करिए। Window will open up showing files, तो डी में जो भी फाइल फोल्डर होंगे वो सब दिख जाएंगे जब आप उस फोल्डर को खोलेंगे। उसके बाद क्या करना है, क्लिक न्यू फोल्डर पर क्लिक करना है। ये देखिए यहाँ पर न्यू फोल्डर लिखा हुआ है, ये रहा। तो आप यहाँ पे भी कर सकते हैं। दूसरा ये है आप राइट क्लिक भी कर सकते हैं, कहीं भी राइट क्लिक करेंगे, वहाँ पे जो विंडो ओपन होगी उसमें न्यू करेंगे और फिर न्यू फोल्डर क्लिक कर देंगे। तो ये शॉर्टकट मेन्यू से ऐसे बन सकता है, और यहाँ से भी दो तरीके से आप फोल्डर बना सकते हैं। फिर आगे दिया हुआ new folder is created, new folder के नाम से वो नया फोल्डर क्रिएट हो जाएगा, हाईलाइटेड हो जाएगा। पिक्चर्स में भी आप यहाँ से देख सकते हैं ये बनाया हुआ। और एंटर दबा दीजिए, फोल्डर बन के तैयार है। अगर नाम चेंज करना है तो आप नाम उस पर टाइप कर सकते हैं, वही नाम उसका आ जाएगा। ये था फोल्डर। अब नेक्स्ट इन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया हुआ है वो दिया है फाइल के लिए, ठीक है। तो फाइल के लिए राइट क्लिक करिए कहीं पर भी, right click anywhere in the blank area of right column, in the shortcut menu click new, select the type of file you want to create. फिर सेलेक्ट करिए जिस भी तरीके की फाइल आपको बनानी है। फिर रिनेम है तो रिनेम भी सेम ही होगा, राइट क्लिक करेंगे उस फोल्डर पर, उस फाइल पर जिसे आपको दूसरा नाम देना है, रिनेम करना है, और रिनेम का ऑप्शन दबाएंगे। डिलीट के लिए भी वही, देखिए यहाँ पर ये मेन्यू जो ओपन होता है इसमें सारे ऑप्शंस होते हैं। ये रहा, कट करना है, कॉपी करना है, रिनेम करना है, डिलीट करना है, सारी चीज़ें यहीं दी हुई होती हैं। राइट क्लिक कर कर तो यहाँ से सारी चीज़ें की जा सकती हैं, चाहे वो डिलीट हो चाहे वो दूसरी चीज़ें हों। कॉपिंग, कॉपी करने के लिए भी वही सब यहाँ पर है। शॉर्ट, शॉर्टकट मेन्यू, तो यहाँ पर दिया हुआ है किस तरीके से फाइल फोल्डर को आप कॉपी कर सकते हैं। राइट क्लिक करना है सबसे पहले उस फाइल पर, फोल्डर पर जिसे आपको कॉपी करनी है, सेलेक्ट कॉपी ऑप्शन, फिर शॉर्टकट मेन्यू में से देखिए यहाँ पर आते हैं, ये ऑप्शन ये है शॉर्टकट मेन्यू, फिर कॉपी ऑप्शन को करिए, सेलेक्ट द ड्राइव और फोल्डर, फिर जहाँ पे आपको उसे कॉपी करना है वो ड्राइव या फोल्डर को सेलेक्ट करिए एंड देन पेस्ट कर दीजिए उसको। तो इस तरीके से आप उस फाइल या फोल्डर को कॉपी कर सकते हैं। ड्रैग एंड ड्रॉप भी किया जा सकता है माउस से, ठीक है? कीबोर्ड से भी कर सकते हैं, यहाँ पर ये दिया हुआ है, देखिए प्रोसेस किस तरीके से। तो ये तीनों तरीके हैं जिससे आप उसको मूव कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट है मूविंग के लिए। सेम ऑप्शन है उसी तरीके से शॉर्टकट मेन्यू में ही ऑप्शन आता है कट का। कॉपी के लिए कॉपी करेंगे, मूव के लिए कट आता है, फिर उसे उधर जाके पेस्ट कर देंगे। ड्रैग ड्रॉप से भी किया जा सकता है। परमानेंटली कैसे फ़ाइल डिलीट होती है ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ रिसाइकिल बिन में जाके एम्प्टी कर दीजिए रिसाइकिल बिन को। तो वही सब यहाँ बता रखा है इन्होंने। रिस्टोर करनी है तो रिस्टोर का ऑप्शन वहाँ पर आता है। उसके बाद नेक्स्ट है बेसिक स्किल्स। चीज़ है मेंटेनेंस चाहती है तो कंप्यूटर को भी मेंटेन करके रखने की बहुत ज़रूरत होती है। तो मेंटेनेंस के बारे में यहाँ बताया हुआ है इन्होंने। Computer system require maintenance so that the system work efficiently, जिससे वो अच्छे से इफ़िशियंटली काम करता रहे। अगर आप उसे सही से मेंटेन नहीं करेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा, सिस्टम फेलियर आ जाएगा उसमें। अब नीचे यहाँ बता रखे हैं इन्होंने कि किस तरीके से हमें कंप्यूटर के एक्सटर्नल और इंटरनल पार्ट्स की देखभाल करनी चाहिए। Keep the computer dust free रखिए उसे, खाने पीने की चीज़ों को उससे बिल्कुल दूर रखिए, नहीं तो वो उन पर गिर सकती हैं। To keep the keyboard clean make sure your hands are clean. Use करने से पहले अपने हाथों को साफ रखिए, कीबोर्ड जिससे साफ रहे। कीप कीबोर्ड कवर्ड, अगर यूज़ में नहीं है तो कीबोर्ड को कवर करके रखिए। अब बताया है डिफरेंट डिफरेंट इसके कंपोनेंट्स को कैसे क्लीन किया जा सकता है। कुछ जनरल प्रिकॉशंस बताई हैं सबसे पहले तो इन्होंने, जैसे उसको बंद करें, साफ़ अगर उसे कर रहे हैं आप, क्लीन कर रहे हैं कंप्यूटर के कंपोनेंट्स को, कंप्यूटर को, तो उसे पावर ऑफ करिए उसकी। कोई भी फ्लूइड है उसे डायरेक्टली उस पर स्प्रे मत करिए मॉनिटर पर, उसे एक कपड़े पे स्प्रे करिए, उससे साफ़ करिए। Do not allow the cleaning liquid to drip near circuit board जो होता है उसके आसपास आप क्लीनिंग लिक्विड को ना रखें या उसको ना लगाएँ, यूज़ ना करें वहाँ। तो इस तरीके से कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं। उसके बाद इन्होंने बताया है कि अलग अलग जो कंप्यूटर के डिवाइसेस हैं, जैसे मॉनिटर है, कीबोर्ड है, उसे कैसे साफ़ रख सकते हैं, इसे आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। बहुत ज़्यादा ऐसा कोई डिफ़िकल्ट नहीं है। ऑप्टिकल माउस है, उसे कैसे क्लीन करना है, डिजिटल कैमरा है, तो बता रखा है कि लेंस को टच नहीं करना चाहिए। ठीक है जी। सी डी, डी वी डीज़, तो इन सबको कैसे क्लीन कर सकते हैं ये बताया है। और लास्ट में बताया है प्रिपेयरिंग मेंटेनेंस शेड्यूल। तो इसमें सबसे पहले देखिए, कीप द कंपोनेंट्स, कंप्यूटर के जो कंपोनेंट्स हैं उन्हें क्लीन रखिए। हार्डवेयर अगर ढंग से जो भी काम नहीं कर रहा है उसे चेंज करिए, रिप्लेस करिए। फूड आइटम्स को दूर रखिए कंप्यूटर से। केबल और कॉर्ड्स जो हैं वो अगर आपस में मिली हुई हैं, मैच्ड अप हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, उन्हें सही रखिए। रिमूव अनऑथराइज सॉफ्टवेयर कोई है तो उसको रिमूव करिए सॉफ्टवेयर को। बैकअप रेगुलरली लेते रहिए आप अपने डेटा का। इस तरीके से कई सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने दी हुई हैं जो मेंटेनेंस से जुड़ी हुई हैं कंप्यूटर।
उसके बाद आगे दिया हुआ है वायरसेस के बारे में। सबसे पहले हम देखते हैं वायरस होता क्या है, कंप्यूटर वायरस जो होता है। It is a software program that attach itself to other programs and alter their behaviour. ये एक तरीके का सॉफ्टवेयर प्रोग्राम ही होता है जो किसी दूसरे प्रोग्राम से अटैच कर लेता है अपने आप को और फिर उसके फंक्शन को ख़राब करता है, उसके बिहेवियर को अल्टर कर देता है। वायरस की फुल फॉर्म भी दी हुई है, देखिए ये है vital information resource under siege. Virus की फुल फॉर्म है, ये भी एक नंबर में पूछी जा सकती है। अब कंप्यूटर इन्फेक्टेड कैसे होता है किसी भी वायरस से, तो ये चार तरीके हैं। इन्फेक्टेड फाइल से, इन्फेक्टेड पेन ड्राइव से, इन्फेक्टेड सीडी या डीवीडी रोम से, या फिर कोई ईमेल जो अटैच्ड है उसके साथ कोई भी वायरस की इन्फेक्टेड फाइल वहाँ से भी आ सकता है। एक वायरस क्या नहीं कर सकता, जो अगर सीडी या डीवीडी है उनको इन्फेक्ट नहीं कर सकता, आपकी जो क्लोज हो चुकी हैं। It can not, जो आपके कीबोर्ड हैं, माउस हैं, हार्डवेयर जो है उसको भी इन्फेक्ट नहीं करता है वायरस। अब यहाँ पे बताया हुआ है आप कैसे, कुछ साइंस हैं जिससे आप पता लगा सकते हैं कि आपके कंप्यूटर में वायरस है या नहीं। अगर वायरस होता है तो कंप्यूटर इस तरह के साइंस शो करता है, जैसे कि स्लो हो जाएगा, फाइल साइज चेंज होने लगेगा, रेस्पॉन्ड करना अपने आप रीस्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, अनयूजुअल मैसेज अपीयर हो जाएंगे, फाइल्स के नंबर बढ़ने शुरू हो जाएंगे। साइंस हैं जिससे आप देख सकते हैं कि वायरस का अटैक कंप्यूटर पर है। अब अगर कंप्यूटर इन्फेक्टेड हो गया है तो उसे कैसे सही करें या कैसे बचाएं वायरस से अपने कंप्यूटर को, उसके बारे में इन्होंने बताया। इसके लिए सबसे पहले install and use antivirus software use करिए और फिर उसको अपडेट रख स्कैन करिए सभी फाइलों को जो आपने डाउनलोड करी है इंटरनेट से। ईमेल अगर अननोन पर्सन ने भेजे हैं तो उन्हें ओपन बिल्कुल मत करिए। किसी भी अनवर्दी पर्सन को अपने सिस्टम को, कंप्यूटर को यूज़ मत करने दीजिए। Unknown pen drive, CD, ROM या डीवीडी को यूज़ मत करिए कंप्यूटर में। और never click on the window that popup when you are internet पर किसी भी लिंक, किसी भी जो पॉपअप अपने आप आया उस पर बिल्कुल भी क्लिक मत करिए। इससे आप अपने डिवाइस को वायरस से बचा सकते हैं। प्रिपेयरिंग कंप्यूटर अगेंस्ट वायरस ये ऑलरेडी हो चुका है। एंटीवायरस डालिए। देखिए एंटीवायरस के नाम पूछ लेते हैं कई बार। मैकफी है, नॉर्टन है, माइक्रोसॉफ्ट है, क्विक हील है, ये सब एंटीवायरस के नाम हैं। तो ये इस तरीके से देखिए क्विक हील का दिया हुआ है। स्कैन करिए यहाँ से, फुल सिस्टम स्कैन, सारी चीज़ों का पता इसमें लग जाएगा। रिमूविंग टेम्परेरी फाइल्स को किस तरीके से रिमूव करना है, तो ये भी यहाँ पे बताया हुआ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो इसमें नहीं है। कंप्यूटर आइकन पे करिए, फिर उसके बाद कंप्यूटर विंडो खुलेगा, प्रॉपर्टीज़ सेक्शन में जाइए, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। ठीक है जी, प्रॉपर्टीज़ में पता लग जाता है कितना कितना उसका डिस्क है, तो डिस्क क्लीन अप यहाँ पे आता है। यहाँ से भी आप टेम्प्रेरी फाइल्स और ये सबको आप डिलीट कर सकते हैं, क्लीन अप कर सकते हैं। उसके बाद बस ये आखिरी पोर्शन है, removing files of temporary folders, तो यहाँ पर ये भी दिया हुआ है विंडो बटन प्लस आर करके। और लास्ट में कुकीज़ के बारे में और थोड़ा एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो पूछ लिया जाता है, यहाँ पर देखिए ये दिया हुआ है फायरवॉल और कुकीज़, ये दो लास्ट के टॉपिक्स और बच गए हैं। फायरवॉल क्या है? A computer firewall could be a programmable device और software network security system that monitor control incoming and outgoing network traffic based on. तो एक तरीके से इनबिल्ट एंटीवायरस आप मानिए, विंडोज़ वगैरह में फायरवॉल होता है, ये भी सिक्योरिटी सिस्टम ही होता है एक तरीके का, लेकिन इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। एंटीवायरस डाल लेते हैं तो और ज़्यादा सेफ हो जाते हैं आप। और कुकीज़ जो होती हैं, ये पूछा गया है क्वेश्चन, ये जब भी आप किसी वेबसाइट को देखिए, when you visit a website it sends a cookie to your computer where it is stored in a file. तो किसी वेबसाइट पर आपके डिवाइस में, तो यही होती हैं कुकीज़ जो हैं। These files typically contain information about your visits. जो भी वेब पेज पे आपका इन्फॉर्मेशन है, आपने लॉगिन किया, क्या किया, वो सब वहाँ होता है और ऑलरेडी वो भर देते हैं। फिर नेक्स्ट टाइम बहुत तेज़ी से वो वेबसाइट्स खुलती हैं, ओपन होती हैं, क्योंकि कुकीज़ स्टोर हो चुकी होती हैं। तो यहीं पर ICT SKILLS का ये वीडियो ख़त्म होता है। आई होप कि वीडियो यूज़फुल लगा होगा आपको। लाइक करिए अगर आपको हेल्पफुल लगा है, और इस तरीके की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.